गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप लोग सभी। तो हमारा नाइन्थ वाला चैप्टर चल रहा है बच्चों, और चैप्टर का नाम है Reproductioninanimal. तो जो प्रीवियस वीडियो था बच्चों, उसके अंदर हमने जाना था कि कैसे जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं उसमें कौन-कौन से होते हैं, जैसे कि बात की जाए स्पर्म डक्ट की, पेनिस की या फिर टेस्टिस की। ये थ्री मेन ऑर्गन थे मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर। और जबकि बात की जाए फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर, इसमें थ्री थे, ओवेरी, ओविडक्ट एंड यूटेरस। इसके बारे में डिस्कस हम कर चुके थे बच्चों। आज इनके फंक्शन के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ में बच्चों जो लास्ट वाला जो चैप्टर था हमारा सेल वाला, उसके अंदर मैंने कुछ डायग्राम दिए थे आपको बनाने के लिए, प्लांट सेल और एनिमल सेल, जिसमें से काफ़ी सारे स्टूडेंट थे जिन्होंने बहुत अच्छे डायग्राम बनाए। जिसमें से एक रितु हो गई, इसिका, अजमत, सुमन एंड रोहित, ये फाइव स्टूडेंट है जिन्होंने अच्छे बनाए, और भी थे जिन्होंने काफ़ी अच्छे बनाए थे, ठीक है। तो चलिए, इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट कंप्लीट कर चुके हैं। अगर अभी तक आपने वो पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है तो आप यहाँ पर आपको एक लिंक शो हो रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करना, पूरी एक प्लेलिस्ट ओपन होगी जिसके अंदर आपको स्टार्टिंग में आपको chapter third, chapter four, fifth, sixth, seventh, eighth और जो नाइन्थ है ना, नाइन्थ जो चैप्टर चल रहा है, इसका भी आपको लेक्चर फर्स्ट आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज का जो लेक्चर है उसके अंदर जो टॉपिक कवर करने वाले हैं बच्चों, हम देखेंगे Fertilisation क्या होता है, Zygote किसको कहते हैं, Internal fertilisation क्या होता है, External fertilisation क्या होता है, दोनों में डिफरेंस क्या होता है बच्चों, और वो कौन सी टेक्निक है जिसके थ्रू बेबी को प्रोड्यूस रिप्रोड्यूस किया जाता है, और इसके अलावा Test-tube baby किसको बोलते हैं, और जो एम्ब्रियो होता है कैसे डेवलप होता है, इसकी प्रोसेस जानेंगे, और देखेंगे कि जो Foetus होता है वो किसको बोलते हैं अपन, ठीक है। तो चलिए बिना डिले करते हुए आज का जो ये लेक्चर है इसकी शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक है बच्चों हमको जो डिस्कस करना है वो है Fertilisation. Fertilisation क्या होता है? Fertilisation बच्चों देखो, जो पेरेंट सेल होंगे जिनको अपन मेल सेल बोल रहे हैं बच्चों, एक होगा मेल सेल, ठीक है। ऐसे तो मेल सेल कई सारे आएंगे जो जिनको अपन स्पर्म बोल रहे हैं, कई सारे जब स्पर्म सेल जब मेल, मेल और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से वहां से रिलीज होते हैं, रिलीज होने के बाद में जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन वहां से जो सेल रिलीज होगा, जिसको अपन कहते हैं कि उनको बोला जा रहा था एग बोला जा रहा था, है ना, फीमेल से जो रिलीज होगा उसको एग बोला जाएगा। तो जब ये मेल सेल स्पर्म जाकर एग से मिलता है और उसको जब फ्यूज करता है, फ्यूज करना यानी कि उसमें एंटर कर जाना, ठीक है। अब होंगे तो ऐसे कई सारे, क्या बताया ना आपको, कई सारे ऐसे सेल्स होंगे जो एक साथ आएंगे, लेकिन इसी में से कोई एक सिंगल सेल ही होगा जो इस एग को फर्टिलाइज कर देगा, फर्टिलाइज कर देगा यानी इसको फ्यूज कर देगा, इसके अंदर एंटर कर जाएगा। और जब ये स्पर्म सेल इसके अंदर एंटर कर जाता है एग के अंदर, तो इस प्रोसेस को बोला जाता है बच्चों Fertilisation. जैसे यहाँ पे एक और डायग्राम से देख सकते हो कि ये रहा एक सेल रहा, फीमेल सेल एक सेल, और यहाँ पे है ये स्पर्म, है ना, स्पर्म मेल सेल। देखो बच्चों मेल सेल को स्पर्म को इनको गैमेट्स के नाम से भी जाना जाएगा, तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होना। तो जब ये स्पर्म एक सेल को एंटर कर जाते हैं, उसके अंदर उसको फ्यूज कर जाते हैं, तो इस प्रोसेस को बोला जाता है Fertilisation. अब जैसे Fertilisation हुआ तो अब ये जो एग होगा इसको अपन क्या बोलेंगे, फर्टिलाइज एग बोलेंगे बच्चों। क्या बोला जाएगा इसको, फर्टिलाइज एग।
तो ये जो फर्टिलाइज एग है बच्चों, ये यहाँ पर भी देख सकते हो, ये फर्टिलाइज एग है। जब स्पर्म सेल इसके अंदर एंटर कर गया तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्पर्म सेल भी इसके अंदर एंटर कर गया। तो स्पर्म सेल जब इसके अंदर एंटर करेगा तो ये बन जाएगा फर्टिलाइज एग, और इसी फर्टिलाइज एग को बोला जाता है बच्चों Zygote. क्या बोला जाएगा? Zygote, ठीक है। यहाँ पर नाम देख सकते हो आप लोग, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो इस पैराग्राफ में मैं आपको रीड करके बता देता हूँ। देखो कि सबसे पहले क्या होगा, जो रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस होती है उसके अंदर सबसे पहले जो स्टेप आती है वो आती है Fertilisation, जिसके अंदर क्या होगा, जो स्पर्म होता है वो फ्यूज करता है ओवम को, है ना। और जब इस, और कब होगा, जब स्पर्म कांटेक्ट में आता है, एग के कांटेक्ट में आता है और फिर एग को फ्यूज कर देता है, और इसी प्रोसेस को बोला जाता है Fertilisation. और जब कभी Fertilisation होता है तो उस समय जो स्पर्म का जो न्यूक्लियाई होता है, जो स्पर्म होता है वो जाता है एग को फ्यूज करता है और फिर एक सिंगल न्यूक्लियाई में, न्यूक्लियस में कन्वर्ट हो जाता है। देखो बच्चों, जब स्पर्म सेल आएगा ना, जैसे इसके अंदर एंटर करेगा, ये जब स्पर्म सेल जैसे इसके अंदर एंटर करेगा तो उस केस में ये सिंगल सेल में कन्वर्ट हो जाएगा और उसी को बोला जाएगा Zygote, ठीक है। ये Zygote, ये ध्यान रखना Zygote किसको बोलते हैं अपन। अब इसके बाद में बच्चों बात की जाती है Internal fertilisation की। तो Internal fertilisation किसको बोलते हैं, चलिए डिस्कस करते हैं। देखो बच्चों, जो ज़्यादातर जो मोस्ट ऑफ दी जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके अंदर जो Fertilisation की प्रोसेस होती है वो फीमेल बॉडी के इनसाइड होती है। जो फीमेल बॉडी होगी ना उनके इनसाइड होगी। तो जब कभी भी रिप्रोडक्शन या फिर जब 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 कभी भी जो Fertilisation की प्रोसेस होती है, अगर ये Fertilisation प्रोसेस किसी भी फीमेल ऑर्गेनिज्म के अगर इनसाइड होती है, उसकी बॉडी के अंदर होती है, तो ऐसे Fertilisation को बोला जाता है Internal fertilisation. ऐसे नाम से मालूम चल रहा है इंटरनल। इंटरनल जो वर्ड यूज करते हैं अपन अंदर के लिए यूज करते हैं, इनसाइड के लिए यूज करते हैं। तो अगर फीमेल बॉडी के अगर इंटरनल यानी अंदर की ओर इनसाइड अगर Fertilisation होता है तो उसको बोला जाता है Internal fertilisation, जो कि मोस्ट ऑफ द जो ह्यूमन, जितने भी ह्यूमंस होते हैं उनमें Internal fertilisation ही होता है। जो काऊ हो गए, डॉग वगैरह हो गए या हैंस वगैरह हो गए, इन सभी में जो Internal fertilisation होता है, ठीक है, बॉडी के अंदर होता है, फीमेल बॉडी के अंदर। अब इसके बाद में बच्चों होता क्या है कि कभी-कभी क्या होता है कि जो फीमेल होते हैं, फीमेल रिप्रोडक्टिव जो ऑर्गन होता है जिसके अंदर ओवेरी, यहाँ ओवेरी से यहाँ से एग प्रोड्यूस होता है। अब ये जब एग प्रोड्यूस होता है तो एग प्रोड्यूस होने के बाद यहाँ पर मूव करता है और किसी मतलब किसी प्रॉब्लम की वजह से या फिर कोई भी प्रॉब्लम की वजह से कभी होता क्या है कि जो फीमेल होती है उनकी जो ओविडक्ट होती है ब्लॉक हो जाती है। जो ओविडक्ट होती है ना ये ब्लॉक हो जाती है। अगर आप इमेजिन करो अगर ये ओविडक्ट ब्लॉक हो जाती है तो क्या जो स्पर्म है क्या यहाँ पे एग तक पहुँच पाएगा, क्या नहीं पहुँच पाएगा। तो अगर एग अगर स्पर्म तक नहीं पहुँच, सॉरी जो स्पर्म है वो एग तक नहीं पहुँच पाएगा। अगर स्पर्म अगर एग तक नहीं पहुँचता बच्चों तो क्या वहाँ पे Fertilisation हो पाएगा, क्या नहीं हो पाएगा। अगर Fertilisation नहीं हो पाएगा तो जो रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस है वो रिप्रोडक्शन की प्रोसेस भी नहीं हो पाएगा। तो इन दैट केस जो भी मदर है वो वहाँ पे, जो भी लेडी वगैरह है वो वहाँ पे मदर नहीं बन पाएगी, उनका कोई भी बेबी वहाँ पे रिप्रोड्यूस नहीं हो पाएगा। तो ऐसे केस में उन लेडीज़ को वहाँ पे बेबी वहाँ पे प्रोड्यूस करने के लिए यहाँ पे एक टेक्निक यूज़ की जाती है बच्चों, आर्टिफिशियल टेक्निक होती है जिसको बोला जाता है इन विट्रो Fertilisation. क्या होती है इन विट्रो Fertilisation, चलिए इसको अपन समझते हैं। तो इन अभी देखो ये बूझो पहेली ये दोनों टीचर से मतलब बात भी करते हैं और टीचर वगैरह उनको बताता भी है कि क्या होता है कि जब कभी भी सम वुमेन के अंदर अगर उनकी ओविडक्ट ब्लॉक हो जाए, ओविडक्ट बोलते हैं ना, जानते हैं ना ओविडक्ट किसको बोलते हैं, जिसमें से एग यहाँ से ट्रांसफर होता है उसको ओविडक्ट बोलते हैं। यहाँ पे भी देख सकते हो इसके अंदर ये रही ओविडक्ट, ठीक है, ये ले ना ये ओविडक्ट जिसमें एग यहाँ से ट्रांसफर होता है यूटेरस तक पहुंचता है। तो ठीक है, तो ये ओविडक्ट अगर कभी ब्लॉक हो जाए तो उस केस में यहाँ एग यहाँ पहुंच नहीं पाएगा, तो स्पर्म भी यहाँ तक नहीं पहुंच पाएंगे, तो उस केस में Fertilisation नहीं होगा। तो फिर इसको कैसे अपन सही कर, सही कर सकते हैं इसको, तो इसके लिए एक टेक्निक यूज करेंगे जिसको बोला जाएगा इन विट्रो Fertilisation. तो क्या होती है इन विट्रो Fertilisation, देखो इसके अंदर क्या होता है कि बच्चों जो भी डॉक्टर होते हैं, जो भी डॉक्टर होते हैं वो क्या करते हैं, सबसे पहले फ्रेशली, फ्रेशली जो रिलीज्ड एग है, रिलीज्ड एग जो भी मदर होगी उसके ओवरी से, है ना, जो भी लेडी होगी उसके ओवरी से सबसे पहले जो यहाँ पर फ्रेशली जो एग यहाँ से रिलीज होगा उस एग को पहले क्या किया जाएगा, कलेक्ट किया जाएगा। देखो बच्चों यहाँ पे ओवरी टू है, यहाँ पे वन फर्स्ट ओवरी ये, इसको समझ लो, सेकंड ओवरी ये, तो ये कहीं से भी एक आ सकता है, जरूरी नहीं कि इसी ओवरी से आएगा, नहीं, ये अल्टरनेट चलता रहता है, कभी इस ओवरी से एक रिलीज होता है तो कभी इससे रिलीज होता है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमने सॉरी जो डॉक्टर होता है वो सबसे पहले क्या करता है कि जो ओवरी होती है किसी भी एक ओवरी से जो जस्ट जो एग रिलीज होता है उस एग को पहले ये क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे इधर ये जो ट्यूब होती है ना, इस ट्यूब के अंदर कलेक्ट किया जाता है। यहाँ नीचे देख सकते हो आप ट्यूब, इस ट्यूब के अंदर इस एग को कलेक्ट कर लिया जाता है। ये अपन ने एग कलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे जो एग कलेक्ट किया वहीं पे अपन एक और ट्यूब लेते हैं जिसके अंदर हम लेते हैं स्पर्म लेते हैं। स्पर्म कहाँ से मिलेंगे, जो भी Male reproductive organ है, जो मेल हो, मेल सेल जो होंगे वो स्पर्म प्रोड्यूस करेंगे। उनके भी जो फ्रेशली जो स्पर्म होते हैं उन स्पर्म को भी कलेक्ट किया जाता है, किसके अंदर, ट्यूब के अंदर। ये बच्चों सारा एक्सटर्नल किया जा रहा है, बाहर लेकर मतलब बाहर लिया जा रहा है, कलेक्ट किया जा रहा है ट्यूब के अंदर। तो बाहर एक्सटर्नली अपन ने ट्यूब के अंदर स्पर्म भी कलेक्ट कर लिए और ये जो एग है उसको भी कलेक्ट कर लिया। अब इन दोनों को कलेक्ट करने के बाद में हम क्या करते हैं, इन दोनों को मीटिंग करवाते हैं। यानी कि जो स्पर्म होता है इस स्पर्म को अपन एग के साथ में मीटिंग करवाते हैं, इन स्पर्म को एग के साथ में मीट करवाते हैं। और जैसे ये मीट होते हैं तो ये जो स्पर्म होता है ये स्पर्म जाएगा कहाँ तक, एग तक ट्रेवल करेगा। और जब ये एग के पास पहुंचेगा तो ये एग को क्या कर देगा, जाकर उसको फ्यूज कर देगा। फ्यूज कर देगा, it means वहां पे क्या हो जाएगा, Fertilisation हो जाएगा। क्या हो जाएगा वहां पे, Fertilisation. और जैसे ही Fertilisation होता है, देखो यहाँ पे देख सकते हो इमेज, सॉरी यहाँ पे इमेज, तो इसके अंदर देखो कैसे एग के पास में ये, ये पहुंच रहे हैं, स्पर्म पहुंच रहे हैं।
चलो यहाँ पर कलर दूसरा लेते हैं अपन, यस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कैसे स्पर्म यहाँ पे एग तक पहुंचते हैं, इसको फर्टिलाइज करते हैं। और ये सारा बच्चों किसके अंदर हो रहा है, बाहर ट्यूब के अंदर हो रहा है, बॉडी के अंदर नहीं हो रहा, बाहर ट्यूब में हो रहा है। तो ट्यूब के अंदर जैसे ही फर्टिलाइज हुआ तो फर्टिलाइज होती है, अब जो फर्टिलाइज एग है उसको अपन क्या बोलेंगे, Zygote. तो ये जब Zygote बन जाता है तो ये Zygote बन गया। अब Zygote बनने के बाद में ये धीरे धीरे क्या होता है, डेवलप होता है। डेवलप कैसे होगा, पहले ये सिंगल सेल में कन्वर्ट होगा, सिंगल से फिर किस में कन्वर्ट होगा, टू सेल में कन्वर्ट होगा। ये डिवाइड होगा बच्चों, ये सेल हमारा डिवाइड होगा, टू सेल में कन्वर्ट होगा, टू से फिर फोर, फोर से फिर एट। तो फिर एक ये इसको मतलब कि टेस्ट ट्यूब के अंदर अपन करीबन वन वीक तक है ना, यहाँ पर वन वीक तक इसको टेस्ट ट्यूब के अंदर ही रखा जाता है। जब ये एम्ब्रियो यहाँ पर डेवलप हो रहा होता है, तो जब ये सफिशिएंट डेवलप हो जाता है हमारा एम्ब्रियो, तो उसके बाद में यहाँ पर क्या किया जाता है, ये जो यहाँ पे जो एम्ब्रियो है इसको फिर वापस प्लेस कर दिया जाता है। इसको प्लेस कर दिया जाता है कहाँ पे, यूटेरस के अंदर। तो यहाँ पे देख सकते हो यूटेरस में प्लेस कर दिया। और जैसे यहाँ पे यूटेरस को यहाँ पर ट्रांसफर कर दिया जाता है वन वीक बाद में, और जैसे ही ट्रांसफर होता है तो फिर यहाँ पे प्लेस्ड हो जाता है। अब यही यूटेरस के अंदर जो Female reproductive ऑर्गन है ना, जो इसके अंदर यूटेरस एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, तो इसी यूटेरस के अंदर अब क्या होता है, जो पूरा एम्ब्रियो है यहाँ पर डेवलप होता है, धीरे धीरे यहाँ पर डेवलप होता है। और डेवलप होने के बाद में फिर ये एक ऑर्गेनिज्म एक बेबी में कन्वर्ट होता है। फिर लास्ट में यहाँ पे बेबी को यहाँ पे यहाँ पे निकाल लिया जाता है, ठीक है, टेक कर लिया जाता है। तो ये हुई बच्चों एक प्रोसेस हुई इन विट्रो Fertilisation, जिसके अंदर हमको मालूम है कि यहाँ पे ट्यूब का यूज़ करके यहाँ पे बेबी को यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है, यहाँ पे मीटिंग करवाई जाती है, फर्टिलाइज करवाया जाता है। तो जो कि बच्चों हमको मालूम है कि यहाँ पे जो बेबी हो रहा है, यहाँ पे टेस्ट ट्यूब, यहाँ पे ट्यूब के थ्रू यहाँ पे बेबी हो रहा है, तो इसलिए ऐसे टाइप के जो भी बेबी यहाँ पे प्रोड्यूस होंगे उन बेबी को बोला जाता है टेस्ट ट्यूब बेबी बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा बच्चों, टेस्ट ट्यूब बेबी बोला जाएगा, ठीक है। तो क्या अब आप ध्यान रखोगे इस चीज़ का, चलिए ठीक है, IVF इसको बच्चों यहाँ पे देखो Fertilisation आउटसाइड हो रहा है ना, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है यहाँ पे। तो ये हुई बच्चों इन विट्रो Fertilisation. चलिए आगे देखते हैं अपन। अब अब बात की जाए बच्चों, ये तो अपन ने बात कर ली इन Fertilisation की बात की, जहाँ पे एक अंदर आ, क्या होता है, फर्टिलाइज हो जाता है। लेकिन बच्चों कुछ एनिमल ऐसे भी होते हैं जहाँ Fertilisation फीमेल बॉडी के अंदर नहीं होता, वो बाहर होता है। कैसे, जैसे कि बात करते हैं, बात की जाए अगर बच्चों फ्रॉग की या फिर जो टॉर्ट्स वगैरह उनकी बात की जाए तो उस केस में क्या, ये भी बच्चों एक टाइप का एनिमल है, ये लगभग ये भी फ्रॉग जैसा ही दिखाई देता है, ठीक है। बट डिफरेंस क्या होता है कि जो फ्रॉग वगैरह होते हैं ये मोस्टली वाटर के अंदर सर्वाइव करते हैं, वाटर के पास, जबकि टॉर्ट्स वगैरह होते हैं ये लैंड वगैरह वहाँ पर सर्वाइव करते हैं, ठीक है। इनके फ्रॉग के लेग थोड़े ज़्यादा बड़े होते हैं, इनके लेग थोड़े छोटे होते हैं, ये ज़्यादा जंप कर पाते हैं फ्रॉग वगैरह, ये टॉर्ट वगैरह कम जंप कर पाते हैं ना। तो होता क्या है बच्चों कि जो फ्रॉग वगैरह होते हैं, जो टॉर्ट्स वगैरह होते हैं, ये क्या करते हैं, जब रेनी सीजन आता है उस समय ये जाते हैं पॉन्ड के पास में जाते हैं और वहाँ जाते हैं जहाँ पर स्लो फ्लोविंग स्ट्रीम है, जहाँ पर जो वाटर होता है धीरे धीरे जहाँ पर फ्लो कर रहा होता है, तो वहाँ पे फ्रॉग वगैरह पहुँचते हैं। और जब ये फ्रॉग वगैरह पहुँचते हैं तो वहाँ पे मेल मेल एंड फीमेल, है ना, फ्रॉग में भी मेल और फीमेल होंगे। तो जो मेल और फीमेल होते हैं ये दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आते हैं, एक दूसरे के साथ में मीटिंग करते हैं। जब एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आते हैं तो उस समय क्या होता है कि जो फीमेल होती है ये क्या करती है, एग रिलीज करती है, ठीक है, एग रिलीज करेगी। और एग कहाँ पर रिलीज कर रही होती है बच्चों, वहीं वाटर के अंदर रिलीज करती है। और एग भी कितना करती है, लगभग हंड्रेड्स ऑफ, हंड्रेड्स ऑफ एग ये रिलीज करते हैं। देख सकते हो यहाँ पे इमेज दिखाई दे रही है, यहाँ पे ये देख सकते हो यहाँ पे, है ना। तो ये क्या करते हैं बच्चों, हंड्रेड्स ऑफ एग यहाँ पर रिलीज करते हैं। कौन करेंगे, जो फीमेल वाले होंगे ना, फीमेल जो ऑर्गेनिज्म होगा वो यहाँ पर हंड्रेड्स ऑफ एग रिलीज करेगा। किसमें रिलीज करेगा, वाटर में रिलीज करेगा। कब, जब ये मेल के साथ में मीटिंग कर रहे होंगे। तो अब ये हंड्रेड्स ऑफ एग रिलीज होंगे वाटर के अंदर। और अगर इनके एग के अगर आप यहाँ पर डायग्राम देखते हो, स्ट्रक्चर देखते हो, तो यहाँ पे कुछ इनके देखो बीच में यहाँ पे ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रहा है और चारों ओर देखो ये जेली लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है, ठीक है, ये इसको प्रोटेक्ट करने का काम करती है। अगर बच्चों अगर यहाँ पर अपन कंपेरिजन करें, बात करें हेंस की बात की जाए, जो हेंस होती है, हेंस तो यहाँ पे सिर्फ एक वन एग रिलीज करती है, पढ़ा है ना, जो हेंस होती है वो तो सिर्फ एक वन एग रिलीज करती है, जिसके ऊपर क्या होती है, एक हार्ड लेयर होती है, वाइट वाइट हार्ड लेयर होती है ना, जबकि इनके अंदर ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो और देखो हेंस तो करती है वन एग रिलीज करती है, जबकि यहाँ पे देखते हैं अपन फ्रॉग वगैरह की बात की जाए, टोड्स वगैरह की बात की जाए, ये ज़्यादातर जो भी एक्वाटिक जो एनिमल्स होते हैं, चाहे फिर फिश की बात की जाए या फिर स्टार फिश की बात की जाए, तो ये काफ़ी सारे एग रिलीज करते हैं यहाँ पे, ठीक है। और अगर बच्चों फीमेल में अगर ह्यूमन की भी बात की जाए ना, ह्यूमंस की, तो ह्यूमन के अंदर भी आप देखते हो तो यहाँ पे वन एग रिलीज होता है। जो, जो भी लेडी वगैरह होती है ना फीमेल, वो भी हमेशा क्या करती है, वन और एग रिलीज करती है, वन एग है ना, वन टाइम वन एग रिलीज करती है यहाँ पे। बट यहाँ पे जो फ्रॉग वगैरह होती है काफ़ी सारे एग रिलीज कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये एग जाते हैं वाटर के अंदर, और वाटर में जैसे ही यहाँ पे रिलीज होते हैं तो उस समय क्या होता है, फिर जो मेल होते हैं, मेल यहाँ से क्या रिलीज करते हैं, स्पर्म रिलीज करेंगे, मेल स्पर्म करेंगे, मेल रिलीज करेंगे स्पर्म, ये कई सारे स्पर्म रिलीज करेंगे, और ये जो स्पर्म होंगे ये जाएंगे मीट करेंगे किसको, एग को, और उस एग को जाकर फर्टिलाइज कर देंगे, यहाँ पे एग को जाकर फर्टिलाइज कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन अराइज होता है कि जो बुजो है यह सोचता है कि why do fish and frogs lay eggs in hundreds whereas a hen lay lays only one egg. ये कह रहा है कि बुजो यहाँ पे कंफ्यूज हो रहा है, क्वेश्चन पूछता है कि जो हैन होती है वो तो वन एग रिलीज करती है, जबकि फिश वगैरह फ्रॉग वगैरह इतने सारे एग क्यों रिलीज कर रहे हैं, क्यों हंड्रेड्स ऑफ एग रिलीज कर रहे हैं। तो देखो बच्चों इसका पीछे सिंपल सा आंसर है कि जो वाटर के अंदर जब एग रिलीज किए जाते हैं, जब फीमेल यहाँ पर एग रिलीज करते हैं तो हमको मालूम होता है कि जो वाटर वहाँ पर फ्लो कर रहा होता है, जब वाटर वहाँ पर जब अगर स्पीड से फ्लो करता है तो उस केस में ये एग सारे क्या हो जाते हैं, यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, अलग अलग यहाँ पर अलग अलग हो जाएंगे, दूर दूर चले जाएंगे। और उसी के साथ में इसके अंदर कई सारे ऐसे एनिमल्स भी होते हैं, एक्वाटिक एनिमल, जो इन एग को क्या कर सकते हैं, इनको ईट कर सकते हैं, इनको टेक कर सकते हैं, जो फूड इनको खा सकते हैं। तो उस केस में यहाँ पे इनके जो नंबर ऑफ एग हो गए वो कम हो जाएंगे। तो अगर नंबर अगर एक सोचो, अगर सपोज करो कि ये फ्रॉग वगैरह अगर यहाँ पे अगर फीमेल जो है अगर वन एग ही अगर यहाँ पे रिलीज करती है। और अगर ये बहते पानी में कहीं और चले, कहीं और मूव कर जाता है, उस केस में स्पर्म यहाँ तक पहुंच ही नहीं पाएगा, ठीक है ना। जैसे ये वन एग है, अगर फ्रॉग अगर वन एग ही रिलीज करता है तो उस केस में बेबी वाटर यहाँ पर फ्लो कर रहा है, अगर वाटर फ्लो के साथ में अगर ये एग कहीं और पहुंच जाता है तो यहाँ पे जो स्पर्म है ये तो यहाँ पर पहुंच ही नहीं पाएगा, इसके पास तक पहुंच नहीं पाएगा ना, तो इस समय फिर Fertilisation नहीं होगा, और Fertilisation नहीं होगा तो कोई न्यू ऑर्गेनिज्म बन ही नहीं पाएगा यहाँ पे। तो ऐसे में ये कई सारे एग रिलीज करते हैं, अगर कुछ अगर स्पर्म कुछ अगर एग अगर दूर भी चले जाए तो भी यहाँ पे स्पर्म इनको प्रोड्यूस, इसको मतलब कुछ किसी को तो यहाँ पर कर सके, किसी को तो फर्टिलाइज कर सके, तो इसलिए यहाँ पे ये कई सारे एग यहाँ पे रिलीज करते हैं, ठीक है। तो अब आपको समझना है बच्चों, चलिए तो अगर आप यहाँ पे अगर ध्यान देते हो तो जो भी ये फ्रॉग वगैरह फिश वगैरह ये क्या कर रहे हैं, एग बाहर रिलीज कर रहे हैं बच्चों, वाटर में रिलीज कर रहे हैं बाहर, फिर उसके बाद में बाहर यहाँ पे स्पर्म आता है, इसको फर्टिलाइज करता है। तो चूंकि यहाँ पे जो Fertilisation की प्रोसेस हो रही है ये बॉडी के अंदर नहीं हो रही, ये बॉडी के आउटसाइड हो रही है, बाहर हो रही है। तो जब कभी भी ऐसे टाइप का Fertilisation जो फीमेल की जो बॉडी होती है उसके आउटसाइड होता है, तो ऐसे टाइप के Fertilisation को बोला जाता है बच्चों External fertilisation. क्या बोला जाएगा बच्चों? External fertilisation. तो क्या अब आपको समझना है External fertilisation किसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब अपन आगे चलते हैं। अब इसके बाद में बच्चों टॉपिक आता है अपना Development of embryo. तो एम्ब्रियो डेवलपमेंट कैसे होगा, चलिए इसके बारे में अपन डिस्कस करते हैं। यहाँ पर ह्यूमंस की बात की जा रही है बच्चों, ठीक है, जो भी लेडी वगैरह होती है उनके अंदर बात की जा रही है। तो होगा क्या बच्चों, हमको मालूम है कि जो ओवेरी होती है, ओवेरी यहाँ से क्या प्रोड्यूस करती है, एग प्रोड्यूस करती है। एग हर, हर मतलब ईच मंथ में वन एग यहाँ पर प्रोड्यूस होगा। अब यहाँ पर किसी भी ओवेरी से हो सकता है, टू ओवेरी हो सकता है, इससे भी हो सकता है, चाहे सेकंड वाली जो ओवेरी होगी उससे भी हो सकता है। तो जब यहाँ से ओवेरी से यहाँ से एग प्रोड्यूस होगा, एग प्रोड्यूस होने के बाद में यहाँ पर आएगा किसके अंदर, ओविडक्ट के अंदर आएगा। ये ओविडक्ट के अंदर आ गया। ओविडक्ट को अपन एक और नाम से जानेंगे बच्चों, किस नाम से, फेलोपियन ट्यूब के नाम से भी जाना गया। तो जैसे यहाँ पे एग रिलीज होता है, अगर बच्चों उसी समय यहाँ से अगर स्पर्म यहाँ से होते हुए इस फेलोपियन ट्यूब ओवी ट्यूब ओविडक्ट के थ्रू यहाँ से अगर स्पर्म आता है और इस एग को रिलीज कर देता है, तो ये जो एग होगा फिर क्या हो जाएगा, फर्टिलाइज हो जाएगा। और जैसे यहाँ पर फर्टिलाइज होता है, Fertilisation होता है, तो अब ये जो फर्टिलाइज्ड एग है इसको अपन क्या बोलेंगे, Zygote बोलेंगे। क्या बोलेंगे, Zygote. अब ये जो Zygote है बच्चों, जो सिंगल सेल है, अब ये धीरे धीरे आगे की ओर मूव करता है। अब जब ये आगे की ओर मूव कर रहा होता है ना बच्चों, उसी समय क्या हो रहा होता है, ये सेल आपके डिवाइड भी होता है। ये जो सेल होगा डिवाइड होगा, पहले ये सेल किसमें डिवाइड होगा, इसका जो न्यूक्लियस होता है ना बच्चों अंदर वाला, आपको मालूम है सेल में न्यूक्लियस होता है। पहले ये जो न्यूक्लियस होता है ये डिवाइड होता है, टू पार्ट में डिवाइड होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर समझो आप, ये जो न्यूक्लियस है, पहले ये न्यूक्लियस टू पार्ट में डिवाइड होगा, जैसे न्यूक्लियस टू पार्ट में डिवाइड होगा उसके बाद में फिर ये सेल डिवाइड होगा। सेल कितने पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, टू पार्ट में। तो यहाँ पर देख सकते हो जैसे यहाँ पर सेल टू पार्ट में डिवाइड है, फिर टू से ये बनेगा फोर में कन्वर्ट होगा, फोर से फिर एट में, एट से फिर सिक्सटीन, सिक्सटीन से फिर ट्वेल्व, ऐसे धीरे धीरे सेल है ना डिवाइड होते जाएंगे और डिवाइड होते जाएंगे, एक आपका ग्रुप ऑफ सेल बन जाएगा। क्या बन जाएगा बच्चों, ग्रुप ऑफ सेल।
और जब ये ग्रुप ऑफ सेल बन जाएगा बच्चों, और उस केस में आपको मालूम है कि जो ग्रुप ऑफ सेल होता है उसको क्या बोला जाता है, जब कई सारे सेल मिलते हैं तो मिलकर क्या बनाते हैं, टिश्यू बनाते हैं बच्चों। क्या बनाते हैं, टिश्यू। अब जब टिश्यू बन जाएगा, टिश्यू से फिर किसमें कन्वर्ट होगा, ये कन्वर्ट होगा ऑर्गन में। टिश्यू से धीरे धीरे अब ऑर्गन बनना स्टार्ट होंगे और ऑर्गन से फिर धीरे धीरे क्या बनना स्टार्ट होगा, ऑर्गेनिज्म बनना स्टार्ट होगा। और ये जो ऑर्गेनिज्म देखो यहाँ पे, यह ना सेल डिवाइड होता जा रहा है, यहाँ पे बॉल लाइक स्ट्रक्चर बन रही है। तो जैसे बच्चों यहाँ पे धीरे धीरे ये जब, अ, Zygote से फिर कन्वर्ट हो रहा होता है, ये एम्ब्रियो में कन्वर्ट होता है। पहले किसमें कन्वर्ट होता है, एम्ब्रियो। यानी कि जो डेवलपमेंट जो स्टेज होती है ना Zygote की, ये जब Zygote जब यहाँ पे डेवलप हो रहा होता है, आगे की ओर मूव कर रहा होता है, ये धीरे धीरे ब्रेक डाउन होता है और इंक्रीज होता जाता है, तो ये एम्ब्रियो होता है जो डेवलप हो रहा होता है। अब जब धीरे धीरे आगे की ओर मूव करेगा, ये आ जाएगा फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पर आ जाएगा यूटेरस में। कहाँ पर आ जाएगा, यूटेरस में। यूटेरस में पहुंचा और यूटेरस में पहुंचने के बाद में ये यहीं पे आकर क्या हो जाता है, इससे अटैच हो जाएगा। यूटेरस की जो लेयर होगी यहाँ पे अटैच हो जाएगा, फिर धीरे धीरे यहीं पे ग्रो करेगा और ग्रो करता जाएगा और फिर धीरे धीरे इसके डिफरेंट डिफरेंट इसके ऑर्गन बनना स्टार्ट होंगे। इसके हैंड बनना स्टार्ट होगा, इसका हेड बनना स्टार्ट होगा, इसका लेग, इसके हैंड, है ना, इसके सारे डिफरेंट डिफरेंट सारे ऑर्गन बनना स्टार्ट होगा। और जब ये धीरे धीरे ऑर्गन बनना स्टार्ट होगा और फिर एक स्टेज ऐसी आ जाएगी जब हम वहाँ पे क्या कर पाएंगे, आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि यहाँ पे इसका क्या हैंड है, हेग है, हैंड, हेड, लेग, ठीक है। तो अगर आप किसी भी एम्ब्रियो के अगर आप डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन को अगर आप वहाँ पे क्या कर पाओ, वहाँ पे उनको आइडेंटिफाई कर पाओ, यानी कि ऐसी स्टेज जिसके अंदर क्या हो, यहाँ पे जो इसके डिफरेंट डिफरेंट अगर एम्ब्रियो के पार्ट अगर अपन वहाँ पे आइडेंटिफाई कर पाते थे, हैंड, लेग, हेड, आईज वगैरह हो गया, ईयर्स वगैरह हो गया, तो इस केस में अब जो एम्ब्रियो का नाम चेंज होकर क्या हो जाएगा, Foetus हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, Foetus. यहाँ पे देख सकते हो Foetus. तो Foetus किसको बोलते हैं, Foetus उसको बोलेंगे एम्ब्रियो की वो स्टेज होगी जिस समय हम क्या कर सकते हैं, उसके हर एक पार्ट को अपन क्या कर सकते हैं, वहाँ पे, वहाँ पे उसको, अ, आइडेंटिफाई कर सकते हैं, अपन पता कर सकते हैं कि भाई हाँ इसका कौन कौन सा बॉडी पार्ट है। अगर अपन आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं तो उस केस में वो क्या कहलाया जाएगा, वो कहलाया जाएगा Foetus, इसका नाम हो जाएगा। फिर Foetus फिर आपके बेबी में कन्वर्ट होके आपके बाहर यहाँ पे लेडी के यहाँ से कन्वर्ट, बाहर इसको रिलीज कर दिया जाएगा और ये फिर ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, बेबी आपके यहाँ पे बन जाएगा आपका, ठीक है। तो क्या आपको समझ में आया बच्चों? तो अब इसको बच्चों ये तो हो गया आपकी पूरी प्रोसेस। इसमें देखो अपन ने क्या क्या जाना यहाँ पे। सबसे पहले अपन ने ये देखा ऑर्गेनिज्म के बारे में जाना, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बारे में, उसके बाद Fertilisation देखा, उसके बाद में IVF टेक्नोलॉजी देखी अपन ने, इंटरनल External fertilisation जाना, उसके बाद में यहाँ पे Development of embryo जाना, ठीक है, ये डेवलपमेंट एम्ब्रियो जाना। तो बच्चों आपकी पूरी प्रोसेस हो गई है, पूरा समझ लिया अपन ने। अभी एक लास्ट हमको मालूम है ये जो टॉपिक है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में आ रहा है, यहाँ पे बिल्कुल कंटिन्यू नहीं है। तो अब एक लास्ट टाइम आप इसको कंटिन्यू तो आप समझ लो इसको, मैं एक बार मैं उसको पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है।
तो देखो बच्चों शुरुआत कहाँ से होती है, पूरा समझा रहा हूँ मैं आपको। एक बार में थ्री कंडीशन पढ़ेंगे, मुझे मालूम कई सारे आपके डाउट आए होंगे, तो मैं इस अब आपकी थ्री कंडीशन में डाउट कम क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले कंडीशन लेते हैं अपन मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की, ठीक है। यहाँ पर मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की बात कर रहे हैं कि बच्चों जब कभी भी क्या होता है, मेल और फीमेल, ये फीमेल, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है और ये मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। जब कभी भी फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन या फिर फीमेल और मेल, जब भी मेल और फीमेल दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं, मीटिंग करते हैं, तो उस समय होता क्या बच्चों, यहाँ पे ये जो टेस्टिस है, टेस्टिस से यहाँ से स्पर्म जनरेट होते हैं, और ध्यान रखना स्पर्म भी कई सारे मिलियंस में यहाँ पे स्पर्म यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं, और वो सारे स्पर्म इस ओविडक्ट के थ्रू, यहाँ से ना ओविडक्ट के थ्रू यहाँ से होते हुए ये पेनिस के थ्रू होते हुए कहाँ तक पहुंचेंगे, ये जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है ना, ये स्पर्म आप देख सकते हो, ये स्पर्म होगा, ये स्पर्म क्या करेगा, यहाँ से फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर एंटर करेगा, और ऑर्गन के अंदर एंटर करने के बाद में ये वाला रीजन आता है आपका यूटेरस। क्या आएगा, यूटेरस। है फीमेल के अंदर ये वाला जो रीजन होता है इसको यूटेरस बोला जाता है। तो यूटेरस में एंटर करेगा, और एंटर करने के बाद में यहाँ पे देखो ये क्या ट्यूब है, यहाँ पे कौन से ओविडक्ट है, यहाँ पे फेलोपियन ट्यूब है। तो ये आगे की ओर स्पर्म मूव करेंगे, कुछ स्पर्म इधर मूव करेंगे, कुछ स्पर्म इस साइड मूव करेंगे, और जब ये मूव करते जाएंगे आगे की ओर, अगर यहाँ पे आगे ये मूव करते हैं, अब इस समय अगर यहाँ पे कोई भी अगर इनको एग नहीं मिलता है, अगर यहाँ पे कोई भी, अब हमको मालूम है कि ओवरी से हर मतलब हर मंथ एक एग प्रोड्यूस होता है, वो भी एक पर्टिकुलर टाइम पे प्रोड्यूस होता है, फोर्टीन्थ डे में, है ना, फोर्टीन डे मंथ का जो फोर्टीन डे होता है वहाँ पे यहाँ पे एक प्रोड्यूस होता है, वो भी वन एग हो सकता है इस ओवरी से या फिर हो सकता है इस ओवरी से। तो एक यहाँ पे प्रोड्यूस होगा, तो अब हर टाइम तो यहाँ पे एक होगा नहीं, तो अगर यहाँ पे स्पर्म यहाँ पे प्रोड्यूस होता है, अगर स्पर्म यहाँ तक पहुंचता है, अगर यहाँ पे एक नहीं मिलता है, तो उस केस में क्या होगा, ये स्पर्म यहाँ पे कुछ टाइम तक यहाँ पे सर्वाइव करेंगे, कुछ डेज, टू थ्री डेज यहीं पर यहाँ पर सर्वाइव करेंगे, उसके बाद में ये जो स्पर्म होंगे यहाँ पे डेड हो जाएंगे। यहाँ पे कोई भी यहाँ पे Fertilisation की प्रोसेस होगी क्या, नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे एक था ही नहीं, फर्टिलाइज नहीं हुआ तो यहाँ पे कोई रिप्रोडक्शन की कोई प्रोसेस नहीं होगी। तो ये तो हुई बच्चों कंडीशन फर्स्ट, ठीक है। अब लेते हैं बच्चों कंडीशन सेकंड। कंडीशन सेकंड में हम ये देखते हैं कि यहाँ पे कोई मीटिंग नहीं है। अब एक स्टेज ये है कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि फोर्टीन, अब यहाँ पे कोई भी मीटिंग नहीं है, फीमेल यहाँ पे मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का यहाँ पे कोई भी यहाँ पर रोल नहीं है। अब सिर्फ यहाँ पे बात की जा रही है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की अगर बात की जाए तो यहाँ से क्या होगा, फोर्टीन डे में यहाँ पे एक रिलीज होगा, यहाँ से एक रिलीज हो रहा है ओवेरी से, यहाँ से भी हो सकता है यहाँ से भी, पर एक बार में एक ही होगा, या तो यहाँ से होगा या फिर यहाँ से होगा, ठीक है। तो फोर्टीन डे में यहाँ पे बच्चों कलर चेंज करते हैं अपन, तो अब क्या हो रहा है, फोर्टीन डे में यहाँ पे एक रिलीज हो रहा है, ठीक है। ये एक रिलीज होगा, यहाँ पे आएगा, इधर आ गया। अब यहाँ पे अगर इस समय अगर यहाँ पे कोई भी स्पर्म नहीं आता, क्योंकि जरूरी तो है नहीं कि हर बार यहाँ पे स्पर्म आ रहे हो, ऐसा जरूरी नहीं है। तो जब यहाँ पे एक रिलीज होता है, अगर यहाँ पे कोई भी स्पर्म अगर नहीं मिलता तो उस केस में क्या होगा, ये जो एग है ये आगे की ओर मूव करेगा और आगे की ओर मूव करेगा। अब जब बच्चों यहाँ पे मूव कर रहा होता है, ध्यान रखना जब भी यहाँ पे स्पर्म यहाँ पे एग रिलीज होता है फीमेल के अंदर, जब भी यहाँ पे एग रिलीज होता है उस समय क्या होता है, ये जो यूटेरस होता है बच्चों, इस यूटेरस की ये जो वॉल है इनसाइड ये वाली जो वॉल है, ये भी क्या होती है, थोड़ी थिक हो जाती है, थोड़ी मोटी हो जाती है। यहाँ पे वेसल्स होती है, ब्लड वेसल्स। क्या होती है, ब्लड वेसल्स। यहाँ पे बहुत ही पतली पतली ब्लड वेसल्स होती है। ये भी यहाँ पे क्या होती है बच्चों, ये थोड़ी थिक होती है, थोड़ी मोटी होने लग जाती है। मोटी क्यों होती है, ताकि यहाँ पे जब यहाँ पे एग आए, अगर यहाँ पे फर्टिलाइज्ड एग आए तो यहाँ पे इसको क्या कर सके, इसको यहीं पे अटैच हो जाए, यहाँ पे इसको यहाँ पे होल्ड कर सके और यहाँ पे आगे बेबी यहाँ पे अच्छे से यहाँ पे डेवलप हो सके। बट अगर बच्चों यहाँ पे ये नहीं आता है, मतलब यहाँ पे ये फर्टिलाइज एग फर्टिलाइज नहीं होता है, तो उस समय क्या होगा, एग अगर फर्टिलाइज नहीं है तो ये एग आगे की ओर मूव करेगा। यहाँ पे है ना, ये एग आगे, ध्यान रखना यहाँ पे अभी एग फर्टिलाइज नहीं है तो आगे की ओर मूव करेगा। तो उस केस में क्या होगा, फिर ये जो वेसल्स थी यहाँ पर ब्लड वेसल्स यूटेरस के अंदर की, ये क्या होती है, अब ये ब्रस्ट होती है। यहाँ पे ये क्या फूटती है, फूटने से मतलब है कि यहाँ पे क्या होती है, यहाँ से जो ब्लड होता है, यहाँ पे जो ब्लड वेसल्स होती है यहाँ पे फूटती है, और उस केस में ये क्या होता है, यहाँ पे ब्लड के थ्रू यहाँ पे क्या होती है, फिर ब्लडिंग होने लग जाती है। यहाँ से क्या होती है, ब्लड की ब्लडिंग होने लग जाती है। कब, जब यहाँ पे एक फर्टिलाइज नहीं होता है और उस केस में ये फिर ब्लड बाहर निकलता है। और जब ये ब्लड बाहर निकल रहा होता है फीमेल में, और ये वही टाइम होता है जब पीरियड आ रहा होता है, जो फीमेल में जो गर्ल में जो पीरियड आता है बच्चों, ये वही टाइम होता है जब यहाँ पे एक फर्टिलाइज नहीं होता है और एक जब यहाँ पे एक यहाँ पे जब यहाँ पे और एक यहाँ पे क्या हो जाएगा, फिर वो भी क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, डेड हो जाएगा, ठीक है। तो ये हुई बच्चों सेकंड कंडीशन, ठीक है। अब इसके बाद में आती है बच्चों थर्ड कंडीशन। थर्ड कंडीशन क्या होगा कि यहाँ से, अब मैं इस डायग्राम बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो यही वाला डायग्राम है ना, सेम डायग्राम। थर्ड कंडीशन क्या होगी कि यहाँ पे ओवरी से एक भी रिलीज हो गया, ये यहाँ पे एक आ गया, एक भी रिलीज हो रहा, और उसी समय यहाँ से क्या हो रहा है, ओवरी से यहाँ से जो Female reproductive organ से टेस्टिस से यहाँ पे एक भी, यहाँ पे स्पर्म भी रिलीज हो रहा है। ये स्पर्म सेल यहाँ से आ रहे हैं, यहाँ से आते हुए इसके अंदर है ना, इधर से आप देख सकते हो, मैं दूसरे डायग्राम यहाँ पे तो काफी सारे लिख दिया मैंने, दूसरे डायग्राम से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अब यहाँ से कई सारे स्पर्म सेल, ठीक है, ये स्पर्म सेल यहाँ पे कई सारे स्पर्म सेल यहाँ पे आगे की ओर मूव करेंगे, ठीक है। अब देखो इस जगह तो क्या है, एग है यहाँ पे, अब यहाँ पे स्पर्म सेल आगे की ओर मूव कर रहे हैं, ठीक है, कुछ स्पर्म सेल इधर भी जाएंगे, कुछ स्पर्म सेल इधर भी जाएंगे। अब जब ये आगे की ओर मूव करेंगे, आते आगे मूव करते जाएंगे, मूव करते जाएंगे और ये यहाँ तक पहुंचेंगे। अब एक यहाँ पे पहुंचा और यहाँ पे उसी समय यहाँ पे स्पर्म भी पहुंच गया। देखो यहाँ पे दोनों मीट हो रहे हैं, यहाँ पे एक भी बन, मिल रहा है, एक भी साथ में आ गया और यहाँ पे स्पर्म भी साथ में आ गया। और जैसे ही स्पर्म यहाँ पे पहुंचता है तो अब ये स्पर्म क्या करेगा, इस एक के अंदर एंटर करेगा और इस एक को क्या कर देगा, फ्यूज कर देगा और ये क्या बन जाएगा, फर्टिलाइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, फर्टिलाइज। तो यहाँ पर आप इमेज देख सकते हो, ये ये इमेज, ये कंडीशन फास्ट है ना, यहाँ पे ना ये सिचुएशन फास्ट आ गई यहाँ पे। तो अब यहाँ पे जो एक है यहाँ पर फर्टिलाइज हो गया। अब जैसे ही फर्टिलाइज होता है बच्चों, जिसको आप अब Zygote बोलोगे, अब ये जो Zygote है ये धीरे धीरे आगे की ओर मूव करेगा। अब जब बच्चों ये Zygote आगे की ओर मूव करेगा इधर की ओर है ना, ये तो अब ये जब Zygote आगे को मूव करेगा बच्चों, तो उस समय क्या होगा, ये जो Zygote है अब धीरे धीरे डिवाइड होगा। डिवाइड किसमें होगा, इसमें टू पार्ट में डिवाइड होगा। ये जो सेल सिंगल सेल है अब ये टू सेल में डिवाइड होगा, टू से फिर ये फोर में डिवाइड होगा। देखो यहाँ पे देखो ये आगे आ गया ना, ये, ये आगे डिवाइड होता जा रहा है ना, तो ये भी फोर में डिवाइड हुआ, ये एम्ब्रियो वाले स्टेज आ गया ना। अब यहाँ पे एम्ब्रियो डेवलपमेंट हो रहा है धीरे धीरे। यहाँ पर फोर हो गया बच्चों, फोर स्टेज के अंदर ये फोर सेल में कन्वर्ट हो गया, फोर से फिर और डिवाइड होगा, फोर से फिर होगा सिक्सटीन, सिक्सटीन से फिर थर्टी टू, ऐसे डिवाइड होता चलेगा। और जब डिवाइड होता होता फिर यहाँ पे एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। देखो बन गया ना। अब यहाँ पे कई सारे सेल बन गए। अब जब यहाँ पे कई सारे सेल बनेंगे तो ये अब, अब धीरे धीरे किस में कन्वर्ट होने जाएंगे, ये कन्वर्ट होने लग जाएंगे बच्चों टिश्यू में कन्वर्ट होने लग जाएंगे। किससे में कन्वर्ट हो जाएंगे, टिश्यू में। अब ये जो एम्ब्रियो है ये आकर कहाँ पे अटैच होगा, ये इधर वॉल पे, ठीक है, यहाँ वॉल पे आके अटैच हो जाएगा यहाँ पे। और यह कहाँ पे आ गया, ये यूटेरस के अंदर आ गया। ध्यान रखना जब यहाँ पे एग यहाँ पे आ रहा होता है तो इनकी यूटेरस की जो वॉल होती है ये भी क्या हो जाती है, ठीक हो जाती है, तो मोटी हो जाती है। यहाँ पर ब्लड वेसल्स होती है यहाँ पे, तो ठीक है। अगर यहाँ पे ये फर्टिलाइज नहीं होता तो यहाँ पे ब्लीडिंग हो जाती है, पर ऐसा नहीं है क्योंकि अब यहाँ पे फर्टिलाइज्ड एग है, तो अब ये फर्टिलाइज्ड एग यहाँ पे अटैच हो जाता है और यहाँ पे फिर इसके धीरे धीरे ये एम्ब्रियो यहाँ पर डेवलप होता है। डेवलप कैसे होगा, कई सारे सेल डिवाइड होते जाएंगे और वो जो ग्रुप ऑफ सेल मिलकर किस में कन्वर्ट होने लग जाएंगे, टिश्यू में कन्वर्ट होने लग जाएंगे। अब ये धीरे धीरे टिश्यू किस में कन्वर्ट होने लग जाएगा, ये कन्वर्ट होने लग जाएंगे ऑर्गन में कन्वर्ट होने लग जाएंगे। किस में कन्वर्ट होंगे, ऑर्गन। ये सारा काम कहाँ पे हो रहा होगा बच्चों, यूटेरस के अंदर हो रहा होगा। किस में कन्वर्ट हो रहा होगा, कहाँ पे हो रहा होगा, यूटेरस के अंदर। ये यूटेरस के अंदर ही ये टिश्यू ऑर्गन में कन्वर्ट हो रहे होंगे और ऑर्गन से फिर धीरे धीरे ये किस में कन्वर्ट होगा, ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट होगा। किस में, ऑर्गेनिज्म में। तो वो स्टेज जब जो हमारा ये एम्ब्रियो है, जब इसमें अपन धीरे धीरे अगर इनके ऑर्गन अगर यहाँ पे अपन रेक्टिव यहाँ पे अगर अपन को चेक कर पाए, यानी अपन आइडेंटिफाई कर पाए इनके हेड वगैरह हो गया, लेग वगैरह, आईज वगैरह, ईयर वगैरह, तो उस केस में अब इसका जो नाम होगा वो क्या नाम हो जाएगा, Foetus नाम हो जाएगा। क्या बोलेंगे इसको अपन, Foetus. अब ये जो Foetus है, Foetus है धीरे धीरे और डेवलप होगा और फिर उसके बाद में आफ्टर नाइन्थ मंथ बच्चों, जब नाइन्थ मंथ में कंप्लीट हो जाता है, नाइन्थ मंथ ड्यूरेशन होती है बेबी यहाँ पे रिप्रोड्यूस होने की, तो आफ्टर नाइन्थ मंथ बाद बच्चों ये यहाँ से इसको, ये यूटेरस से इसको बाहर, इसको बाद में इसकी डिलीवरी कर दी जाती है और ये जो बेबी बाहर यहाँ से रिलीज होता है और रिलीज होने के बाद में हमको एक प्यारा सा नया सा यहाँ पे एक बेबी बन जाता है। तो यह है बच्चों फाइनली ये बेबी की जो पूरी जर्नी थी हमने यहाँ पे समझ ली है, ठीक है। तो I hope बच्चों आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा और काफ़ी कुछ जाना होगा, ठीक है। और अब ये जो टॉपिक है बच्चों हमारा हो जाता है कंप्लीट। अब आपको कॉपी में क्या नोट करना है चलिए अपन वो डिस्कस करते हैं, ठीक है। अच्छा बच्चों अगर फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है, अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आपको फिर भी कोई डाउट है, कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है आपको, ठीक है, तो आप मुझे क्या कर सकते हो, आप मुझे मैसेज कर देना, मैं आपको क्वेश्चन का आंसर कर दूँगा। कोई भी डाउट है ना, कोई भी क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं ना, मैं आपको जवाब दे दूंगा। तो चलिए बच्चों अब आपको कॉपी में क्या क्या नोट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप करोगे यस, ये हेडिंग डालोगे बच्चों Fertilisation. हेडिंग डालनी है Fertilisation, जिसके अंदर आप लिखोगे fertilisation is the fusion of sperm and an ovum, ये लिख लेना आप लोग, ठीक है। चलिए इसके बाद में ये हो गया, ये, ये भी लिखना, during fertilisation the nuclei of the sperm and egg fuse to form a single nuclei, और this result in the formation of a fertilize egg और Zygote, इसको Zygote बोलेंगे, ठीक है। ये और ये डायग्राम बनाना बच्चों आप लोग, इसको जरूर बनाना। इसके बाद में बच्चों आगे देखते हैं अपन Internal fertilisation, यस इसकी डिफाइन भी आपको लिखनी है। Fertilisation which take place inside female इसको Fertilisation, इसके एग्जाम्पल लिख लेना, ह्यूमन, काउ, डॉग, है ना, हैंस, ये भी लिख सकते हो। और इसके बाद में बच्चों IVF, इसके बारे में लिखोगे आप लोग तो ये लिख लेना, इसमें क्या लिखोगे आप लोग, हम्म, इसमें आप लिखोगे बच्चों इसके अंदर, चलो इसके अंदर इसको रहने देना आप लोग, ठीक है। ये फुल फॉर्म याद रखना, इन विट्रो Fertilisation. इसके बाद में आगे लिखोगे आप लोग, यस, इसके अंदर करोगे External fertilisation, इसकी डिफाइन करना आप लोग कि type of fertilisation in which the fusion, ये वाला, ठीक है। एग्जाम्पल फिश, स्टार फिश और ये फ्रॉग भी लिख लेना, फ्रॉग एंड टॉर्च ये भी लिख देना, ठीक है। चलिए इसके बाद में आगे इसके अंदर लिखोगे Development of embryo, इसके अंदर आपको लिखना है, ठीक है, जो ये fertilisation result in the formation of zygote, ये लिखना। उसके बाद में the cell then becomes to group of cell that tissue organ body development of embryo, ये लिख लेना। और इसके बाद में ठीक है ये, और ये Foetus की लिख लेना, the stage of the embryo in which all the body parts can be identify is called foetus, ये लिख लेना। और इसके बाद में इसमें, इसमें तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। चलो यही आपका वर्क है बच्चों। तो आई होप बच्चों आपने वीडियो एंजॉय की होगी और आपका, आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो बच्चों जरूर आप लाइक कीजिए और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड वगैरह को बता दीजिए कि जो चैप्टर हमारा चल रहा है, ठीक है। तो okay, bye and take care.